हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर विक्रम जी सिंग आज फिर आपके रूब रूब हुआ है एक बहुत इंपॉर्टेंट पिग लेके जो के आकसर लोग स्वाल पुछ दिया कि बच्चान दमाग तेरी दी हड़ी दी अपरेशना दी लोड़ पैसकती है सब्सक्राइब कर सकते हैं तो पहला मैं तो अपने वारे अपने पेज वारे ते अपनी वर्क प्लेस वारे दस्ते ना चांद नहां मेरा नाम डॉक्रम जी सिंग मैं एम्वीवेस एमेस एमसेच कंसल्टेंट नियुरोसरजन संजे गंदी पीजय लखनावु तो जो मैं अपन सब्सक्राइब काफी बड़ा थे मिशूर हस्ताला होते कम कर रहे हां ते पेज जड़ा है यासी ब्रेन ते स्पाइन दी प्रब्लम हां दी एवेरनेस ले जड़ा है जैन्मरी 2017 तो जो पेज यासी रान कर रहे है ते ये तो आनो वीडियो पसंद आए तो यहनों लाइक ते शेयर भी कर देना ते हुन आपका मेन टॉपिक ते आने हां कि की बच्चा नूँ अपरेशन ब्रें ते स्पाइन दी लोड हो सकती है ते की की सिंप्टम हां जी तो जड़ा पेरेंट्स आओ इडेंटिफाई कर सकते हैं कि बच्चा नूँ कोई ब्रें या स्पाइन दी प् बहुत सारी बच्चे नी जड़ी ब्रें ते स्पाइन देंजने प्रॉब्लमा नूँ मां दे पेट दे विच ही इडेंटिफाई कर लेंदा है नॉर्मली टूडी एक डिटेल स्कैन किता जानदा है जदो ठारा तो भी हपते दा बच्चा मां दे पेट दे विच हुनदा है ति इवन जनम दे टाइम ते भी बच्चे नी जड़ी प्रॉबलम है ब्रें दे गोडंटिफाई कर सक देयां कि दे बच्चे नी जड़ा है ब्रेंग चोटा होना एक इंडिकेटर है बच्च दा बहुत जादा रोना सरदद करके मुझाँफ बारिए बारुबर उल्टी आना बच्च दा कुछ माइलस्टोन हों त 114 पंज्म ने बच्चा बैटना शुरू हलूप इसाथ बच्च गळॡ़ावत दीडीन सरत कर least कर सके Rs 506 कुछ लें दा एल्डा हितल från precis सिर दे पिछे जहां रीड दी हटी दे पिछे कोई बड़ासारा फोडा होँना करए यह सीधा सिम्टम है कि बच्चे नों जुड़ है स्पाइन दी प्रॉब्लम है जा बच्चे दे खास करके स्पाइन दे पिछे को बाला दा गुच्छा होना भी यह सीधा इंडिकेटर है कि बच्चे नों स्पाइन दी प्रॉब्लम है प्रभ्लम में डिस्कस कर दें कि एक एक बच्च दे सिर्दे पिछह एक फोड़ा होंदा है वो फोड़े दे विच कल्ला पानी भी हो सकता है जा फोड़े दे विच ब्रेन दा पोर्शन भी हो सकता है उन्हों फिर जड़ासी रिपेर करके जड़ा है उन्हों रिपेर कर देने हैं कला पानी है तो उन्हों ड्रेन करके औस ड्र ते डिफेक्ट नू रिप्यार कर दिना हां तर जह पानी देना ब्लें दा कुछ फोर्शन भी है तो उन्हों वापिस रिपोजीशन करके ड्र प्लास्टी कर दिना है सेकन्ड मिनज़ शील मतलब रीड धी हटी दे पिछ। फोड़ा होना ये फिर हो ही दो तरहं दा हो सकता। कल्व Ciao सगढ़ जैंड चिली टी सि कर रही कर दें हैं घनी मनुहां की दें माय लोग मिनलोग फोड़े दे पानी चली तो लाोवा ब्रें ते नाडा भी है तो वसकेस और योना पॉजिशनय करके आ है र Кто कर देंज पूसेरी कुछू रला पॉब्स एंडिय ती मिता के घूआ है त्यां ब्रींडबाज जिए यह किव突ड जो हो सकता है इस केस्ट अगर बच्चे नों सिंप्टम आंदे तो शंट किता जाना मतलब पाइप पाकेज़ा वो पानी है उनों पेट देवेचे डिवर्ट करते जानता है तो इस तो लावा इवन ब्रेन दे उपर ले हिस्सेच ची भी पानी दिया रिसॉलियां हो सकती है जिनन ननों असी ऑपरेशन करके कड देने है इस तो लावा जिड़ी प्राबलम है जिननों सिक्यारी मालफॉर्मेशन कहने है एदे विच्वी जिड़ा ब्रेन दे पिछले बास से दा हिस्सा है ओ सई बने निहुंदा हो दी हड़ी सई बनी निहुंदी एदे करके की हुंदा नों रपेर कर देने है इन्वोसी डॉक्टरी लेंगोज फोरमन मेंगनम डीकम्प्रेशन बिद डूरोप्लास्टी कहने है तो देना बच्चा बेटर हो जाना है इस तो लावा जड़ी हो रिक बहुत रियर प्राबलम है तुसी सारे ने टीवीच भी देखी होनी है जिननो जो असी क्रेनियोफेकस स्वेन कहने है त्विन कहने है मतलब दो बच्चे अंदे सेर जुड़े होए एक बहुत ही कंप्लिकेटर ओपरेशन हों देज प्रॉपर असी पहले एमराइस वेरा करके फिर उनना जेड़ा सेरा नों अलग कीता जान दा हाला कि प्रॉब्लम बहु अग्यों कर रहे हैं बच्चे नों प्रेशल सिंटम हों देया बच्चे दो दर्द वन दा उल्टियां निया माबाब भी फील कर देया भी बच्चे असी सेपरेट करके जड़ा है बच्चे दी प्रॉपर ग्रोथ कराने हैं यह सारी आ के डिशन दे बिचि टाइमली यह फुड़ीजिआ ल्रौक्ष बात बिया, इस उन्यम सारे में नम्हें करेंट इसे हैं इसे मैं ब्रेंशेटिए ऎकडारी आप से लिएक नॉर्मन सिस्टम अधर भर्याज़ कौनाटा बट कई बच्चे आंदे विचे एजड़ा सिस्टम है डिफेक्टिव होंदा है इसकेस बीच भी फिर बच्चे बहुत ज़्यादा बड़ा हुंदा जानदा है उन्हों उल्टी आंदिया उदी निगाह काट जानदी है तो इसकेस बीच भी ऐसी जाता शंट पाके जड़ा है पानी जड़ा है पेट्टे डेवाट कर देने हैं फिर पेट्टों के खून चराल जानदा है जहां सी दूर भी नाल भी जड़ी हो चिली नुवी कहीं रपेयर करके उत्थोंदी भी जड़ा है पानी दा रास्ता सही कर देने हैं इस तो लावा बच्चे आंदे विचे रेर बच्चे नाड़ा ने बहुत सरी दिक्कता आए नाड़ा गुच्छा बन जानदा है बटो मैनिफेस्ट लेट कर दा है वीक साल दी उमर्च जांके इवर नाड़ा अपने आपी खतम होनियां सुरू हो जानियां उसी मौया मौया डिजीज कहने हैं इस केस फिर आसी बच्चे नाड़ा नागा जानदा है वा जिए बच्चे नागा याफ एटी तुट्ट जानदी है ते वह टूट्ट के फ्रेक्चर आए उन्हों सी घ्रोंग इन्ग शकल्ट कहने हैं तो दे बिच्चो फेर जी पानी आई ब्रीन जाना है पोर्शन बार आन लग जान दा है उस केज फिर operation करके वो डूरोप्लास्टी करके ते उन्हों जड़ा है growing skull fracture नों सी ठीक कर दे हैं इस तो लावा split cord हो जान दी है split cord की हुंदा है कि जड़ी अपनी normal final cord बन दी है उदे बिच हड़ी बन जान दी है उन्हों फिर जड़ी ग्रोथ हों दी है उन्हों फिर हड़ी जड़ी है कोड नों किक तरह ना कहले हो कटन लग दी है तो उसी operation करके उजड़ी एक्स्ट्रा हड़ी है उन्हों कट दे हैं ते फिर बच्चा जाके सही हुंदा है ते इस तो लावा एक tethered cord हों दी है जो normal हमारे spinal cord हों दी है वो free हों दी है क्योंकि brain ने जड़ा grow है वो दो तिन चार साल दी उमर तक की करना है जबके बच्चे ने grow जड़ा ठारा साल दी उमर तक करना है तो normally वो free हों दी है बच्चा grow करता है उन्हों कोई दिक्कत नहीं आंदी बट कई cases दे विचो थिक जड़ा phylum terminal कहन नो कट दे हां ते नाड नो free कर दे हैं यह में में जड़ियां दिक्कता है जड़ियां बच्चे ने विच आ सकते हैं में गल हो ही है कि तुसी aware रहना है अगर तो अनो कोई भी ऐस तरह ना symptom sign लगदा है तब अपने जड़ा नियर्स नेरो सजन नो दिखाना है तो प्रॉप कि यह तुसी सानों कॉंटेक्ट करना जाने होता साथा page follow कर सकते हो साथा in राम पेज फॉलो कर सकते हो साथा youtube channel follow कर सकते हो सबस्क्राइब अपनी प्राब्लम मैंनों मेल भी सकते हो मैं सवेड़े 9-23 तक सेकेड़ाब हो सब्सूदों जलंदर अवेलेबल होना हा ति शामिन पांच तो अठोई तक जड़ा मेरा अपना क्लेनिक है अर्बन स्टेट फेस टूदी मार्किट दे विच पट्रॉल पांप दे नेड़े उत्थे में अवेलेविल होना आज लिए एन नहीं थेंक यू